ਤੇ ਸਿੱਧੂ ਤੇ ਬਾਜਵਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ Punjab Congress ਦੇ ਨਵੇਂ ਬਣੇ ਇੰਚਾਰਜ ਦੇਵੇਂਦਰ ਯਾਦਵ ਦਾ ਵੀ ਬਿਆਨ ਆਇਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਹਾਈ ਕਮਾਨ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਸੰਗਠਨ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨ ਲਈ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਬੇਹੱਦ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਦੇਵੇਂਦਰ ਯਾਦਵ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਗੱਠਜੋੜ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚਰਚਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਰਾਏ ਲਈ ਜਾਏਗੀ, ਫੀਡਬੈਕ ਲਈ ਜਾਏਗੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਹਾਈ ਕਮਾਨ ਕੋਈ ਅਗਲਾ ਫੈਸਲਾ ਲਏਗੀ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ 2024 'ਚ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬੇਹੱਦ ਉਮੀਦਾਂ।
मैं आमंत्रित करता हूं भाई गणेश गोदिया। एक थी।
ਸਰ, ਅੱਜ Punjab Congress ਦੀ ਕਾਫੀ ਅਹਿਮ ਮੀਟਿੰਗ ਹੈ, ਪੀਏਸੀ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲਾਈਅੰਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚਰਚਾ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ, Navjot Singh Sidhu ਤੇ partap singh bajwa ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਸੀ ਗਿਲੇ ਸ਼ਿਕਵੇ, ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀ ਹੈ, ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸੀਟ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਸੀਟ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੋਈ ਚਰਚਾ ਹੋਏਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ India alliance 2024 ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬੜੀ ਗੰਭੀਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਈਕਮਾਨ ਵੀ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹੈ।
ये निश्चित ही पंजाब एक ऐसी हमारी स्टेट है जहाँ पे हमें बहुत सारी उम्मीदें भी हैं और ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी जो हमारी है वो बहुत क्लोजली इसको ऑब्जर्व भी कर रही है।
जी। जी।
तो मैं तो अभी जहाँ तक मीटिंग की बात है, मीटिंग में सभी इश्यूज डिस्कस होंगे कि सीट अलायंस क्या होगी, आगे हमारी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, क्या इश्यूज को लेके हमें आगे बढ़ना है।
जी। जी। जी।
बेसिकली ये स्ट्रैटेजी डिस्कस करने के लिए हमारी मीटिंग है और ये पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी है तो उसमें जितने भी पॉलिटिकल इश्यूज हैं उन सभी को लिया जाएगा।
जी। जी। सर, मैं सीट शेयरिंग को समझना चाहूँगा क्योंकि लोकसभा 2000 जो पिछले चुनाव थे 2019 के, उसमें 8 सीटें Punjab Congress जीती थी। तो अगर आम आदमी पार्टी के साथ अलायंस होगा तो वो 8 सीटों के हिसाब से बातचीत आम आदमी पार्टी से की जाएगी या फिर आम आदमी पार्टी अपना पक्ष रखेगी?
जी देखिए, इस पे अभी इस पे कमेंट करना बहुत जल्दी होगा।
जी।
मैंने आपको बताया कि मैं 2 दिन पहले चार्ज लिया है और आज पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की मीटिंग है।
जी। जी।
हम सभी जो हमारे नेतागण हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, सभी लीडर्स हैं जो वो उनसे राय ली जाएगी, उनसे बात की जाएगी और बात के अनुसार ही कोई फैसला आगे लिया जाएगा।
जी। जी। संभावना है पंजाब में अलायंस की, या क्योंकि Punjab Congress लीडरशिप कह रही है कि अलायंस नहीं होना चाहिए, इससे कांग्रेस संगठन कमजोर होगा?
देखिए, मैंने पहले भी कहा है कि अभी हम बात कर रहे हैं, हमारी लीडरशिप सारी आएगी, चर्चा करेगी, फिर सीनियर लीडरशिप भी उसके ऊपर अपने कमेंट्स देगी, उसके पश्चात ही कोई फैसला इस बारे में लिया जा सकता है।
जी।